रगु सिंगानिया उसकी पत्नी शेलजा सिंगानिया और बेटी अनामिका रगु सिंगानिया को यूए में आकर 32 साल हो चुके हैं दो सो लोगों को रुजगार देने वाला इनकी तीन एलियूमीनियम फाब्रिकेजन कंपनी थी धे सारे ओर्डर्स अयाशी की जिन्दगी अच्छानक से सब कुछ हाथ से चला गया एमबेसी सेंटर में रहने वाले सैकडो लोगों के बीच में सरकार की तरफ से फ्री टिकट पाने वालों में इनका भी नाम है अभी हम बताने जा रहे हैं इस परिवार की कहानी नाम में उले संदी उनका भुप हिए से खियो हो देसकी कहानी हैं कर दो आज तो और दो कर दो सहां. कुराना मेथ्यू और उसकी बीवी है रेनू मेथ्यू कुरानों को 28 साल हो चुका है मीडल इस्ट कंट्री में आकर होटल बॉई से अपना कैरियर शुरू किया कुछ ही सालों में तीन स्टार होटल और दो डांस बार का मालिक बन गया उसकी बेवी रेनू यूए में दुबई की बहुत नामचीन ब्यूटीशन थी और खुदी एक इवेंट मैनेजमेंट की मालिक होनगी सोच अपना ब्यूटीशन भी चलाती थी बिजनस से आई हुई कमाई को दोनों दुबई में ही इन्वेस्ट करते थे गाड़िया, घर, प्रॉपर्टीश सारे थे अचानक से सब कुछ हाथ से निकल जाता है अरवी लोगों का दिया हुआ होटल स्टोर रूम में फिलाल दोनों ठहरे हुए है खुराना टेक्सी चलाता है और बीवी रेनू अरवी लोगों का कर्श चुकाने के लिए अपना जिसम बेच कर आती है प्रूम में अरवी लोगों का जाता है है हो हुँ तो सिंगानियां और उनकी पत्नी स्हिल्जा सिंगानिया और बेटी अनामिका, रगु सिंगानिया को यूए में आकर 32 साल हो चुके हैं, 200 लोगों को रोजगार देने वाली इनकी अल्यूमिनियम फैब्रिकेशन की कमपनी, धेर सारे ओर्डर्स, आयाशी की जिंदगी, अचानक से सब कुछ हाथ से चला गया। एमबेसी शेल्टर में रहने वाले सैकडो लोगों के बीच सरकार की तरफ से फ्री टिकेट पाने वाले में इनका भी नाम है। हम आभी बताने जा रहे हैं इस परिवार की कहानी। कॉफी कॉफी। कितनी बार बोल चुकी हो फोन करके पथा करने के लिए। वड़े वड़े वड़े। इलो कि अकषिजू मारूधी स्वामी कि अबिम्ने स्वामी पुल रहे कि तनी बार बोलो कि अब आ भुचा कि आलो मुझा सुना ते रहा है 빵 कि अभी कहां ते में तक्लीप निहीं कोई तकलिफ नहीं अच्छा सुनो नौ और असी के बीच में नंबर बता नौ और असी के बीच का नंबर तस बोलो तस नंबर है उन्यासी साथ और नौ यह तो शुक्रगरा कि राशी है तुम्हारा काम सफल होगा पक्का है लेकिन फिर भी जरा होश्या रहना तुम जिस काम क कर सकता है तुम्हारा कर दिया तीरी तो ऐसी की तैसी हाँ इसको अगर वड़ा कहूंगा तो तुम्हे मुझे अमिता बच्चन कहना पड़ेगाнул अमिर खान कहना पड़ेगा तुमको सलमान खान कहना पड़ेगा भाई तुम्हारा मेरा जो शरीर है वो एक मंदिर की तरह है ये 2000 साल पहले रिशी महात्माओं ने बोला है इसलिए शरीर को संभाल के रखना पवित रखना हमारा काम है लेकिन ये वड़ा खाके हमारा शरीर इस सवचाले जैसा हो जाएगा समझा इसको देखके भगवान भी आज कल हमारे शरीर के अंदर भगवान जो रहना नहीं जाते उसका कारण हमारा खाना भी है बता ये वड़ाए वड़ाले वड़ाले वड़ा ये वड़ा खा करो घए वड़ा खायी दिको वड़ा खाऊ आपकी शहर से हो रदिन गिरी जारहा नाग मूनीद मॅधु भाई चोड़ा सार के बाई चारजर अभी दे दिती हूं नहीं देगी तो भी कोई दिक्कत नहीं है तुनो इस ट्रेन में चड़ने से पहले मैंने तीन पैक लिया था तुमको ऐसे तो नहीं लग रहा ना कि मैं ज्यादा बात कर रहो हूं ऐसा तो नहीं मतलब मैंने जो भी ब अनना था एक अगा जो एक जो एक अगा चाहिए लगा वाटोगे तो प्यार मिलेगा अगा कर दो कर दो कर में कर दो प्रशिंटू महलो एक्सर्स इवर ओंढरा की पूछल्टू अधिर्शा है क्या थे ये सर्ड एक किला खाओ क्या काये नजर काये न अरे उसके पेचे उसके पीछे इसे तो कुछ भी समझ में नहीं आता बेवकूफ कहीगा कॉफी कॉफी अरे जल्दी आओ नमबर मिल गया उसका नाम हट्टी रेड़ी है शंकरगर से वो हमारे साथ आएगा और सही जगा का पता उसी को पता है उसका साथ रहना हमारे लिए बहुत जरूरी है ठीक कहा कॉम तूर में आर्यपुरम एक बार है फेमस बार है प्लाइट में स्रिफ बिजनस क्लास में जाने वाला नत्राज नाम का मालेक क्यों यहां स्लीपर क्लास के बातरूम के बाजो में बैटा है वो भी चिपकर मैं नहीं पूछूंगा कहा जा रहा है यह भी नहीं पूछूंगा मुझे कुछ नहीं करना है तुम यह पगड़ लो आराज इस ही कैसे बता चला यह क्या बोल रहा है इसे सब पता है क्या तुम्हें एक लात मारूंगा ना मुझे क्यों बोल रहे हो हां जो बैठे बैठे थोड़ी खाए नी खाए जाए पूरा कीचो इसको चली तरा अहां अरे यह किदर गया अरे केला खाया ना तो बातरूं में होगा कोई आ तो नहीं रहा है ना कोई नहीं है भे हेलो हलो स्वामी में हूँ क्या हुआ स्वामी आपने जो कहा वह सच निकला एक आदमी गाड़ी में चड़ा अच्छा आप चालीश से सत्तर के बीच कोई नंबर बताओ मुझे अमज़ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ अच पहाड के पानी के जैसा दे जाते रहेगा अगर तुम समल के रहना समझे नहीं तो हैलो है अरे वह प्रे में जो हमनों कहां जा रहे बताव तुम मुझस Stunden हम लोग कहां जा रहें कहां तुमें पताय न तुम बताव हमें बताव क्या hall तुम लोग जहां जा रहे हो उसी जगा पर मैं भी जा रहा हो सिंग supply कर दो कि मेरे पूरे सोला बार बन पड़े है क्या बोलो मेरे पूरे सोला बार बन पड़े हैं उन में से कुछ बार चालु करने के लिए मैंने बहुत सारे लोगों को बहुत सारा पैसा खिला कर रखा था तभी मारुति स्वामी ने बोला नागमनी लाकर पूजा में रखेगा तो सारी तकलिफ दूर हो जाएगी और वो जो भी बोलते हैं सच होता है लेकिन यह जो चीज है वो मिलनी चाहिए ना तभी मुझे पता चला क कि रत्नागिरी में यह चीज मिलेगी गुरुदेव के आशिरवात से हम वहाँ जा रहे हैं सार हम पे जरा दया करो बदले में आपको जो चाहिए वह मैं आपको दूंगा इधर है इधर रखा है क्या बाइस आप इधर देखो इसे पढ़ने से पता चला कि कि अधर का है आर एक सला देता हूँ यह चोरी मर्डर नागमनी जैसी बातों पे तुम लोग ध्यान मत दो समझे किसी को जानने के लिए थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ता है समझे कितनी बार मैंने पोन किया पोन क्यों ने उठाया रसोई में कोई भी समान नहीं है मैंने सिम चेंज कर दिया नया नमबर लिया है ऐसे सिम बदलकर घर बदलकर कब तक जीएंगे तो फिर मैं चाहिए हम इससे पहले कहीं मिल चुके हैं सुबह से ट्रेन में ही तो है मिल चुके हैं हाँ एक्जैक्ले वही सोच रहा था इसलिए जरा सा अरेक की जिंदगी एक जंगल जैसी होती है बारे इसके अंदर कौन है कैसा है कुछ बता नहीं इस कंपार्टमेंट के यादरी लोगों के बारे में जरा सोच करते हैं हसते खेलते बाते करते हुए आज की दिन निकल नहीं लेकिन कल का क्या होगा किसको बता एंडू स्टोन इसके दो बच्चे लोग एक बड़ा लडगा हाट पेशन्ट है यह लोग ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हैं अभी अभी फोन पे अपने घरवालों से जगड रही थी अपने घर के हिस्से के लिए मुंबै में नर्स सा काम करती साथ ही कैंसर की पेशन्ट भी है इनके दो लड़के भी हैं जो इनके साथ चल रहे हैं नीरज अमला यह दोनों ऐसे बैठे हैं जैसे दूसरे को चानते ही नहीं अलग अलग सीट पे बैठे हैं यह सफर इने साथ में गुजारने से वैतर वाट्सव पे गुजारना चलबता है और नागमानी को ढूडने के लिए रतन लगने से कई लोगों को परिशानी होई उनके लिए लटने जा रहा है मुंबई के खोर्ट में फादर जैसूराजन इनकी समस्या और हमारी समस्या काफी अलग है तुम कभी आसम गए हो मेरा बच्पन आसम में ही गुजरा है सच में मेरी वाइफ वही की थी शादी के बाद हम दुनों वही रहते थे हमें वो जगह बहुत अच्छी लग थे वाट ब्यूटिफुल नाइट उस दिन से मुझे मुझे प्यार का महबत का एंसास होने लगा यू नो आयम एनिमेटर भाइप प्रोफेशन भुवन भाई के दो गानों का एनिमेशन का काम मैं नहीं किया बिस्तीर में पाला औरे अहंख जाना औरे सच में आज जिस आदमी से मैं ट्रेंड में मिला वो बहुत अच्छा है मुझे यकीन है इसे मैं कही तो मिला हो कहां मिला हो बिस्तीर में पाला औरे अहंख जाना औरे आगागाई क्लिक सावार नहीं हो का इस्तीर में है का बिल् know क्मान का नहीं का झाल कि झाल झाल अचे ठीक है नहीं आच अब में देख लूगो अज़ बाई यह ट्रेन क्यों रुख गई अडे भाई लगता है गारी खराब हो हुई है ट्रेन को यहां से आगे जाने में 24 घंटा लग सकता है अच्छा अनन्द रामन, CEO and Chief Editor, प्रवासी चैनल, am I right? मैं कुछ दिन वी एई में था, I am John David, है पूरी गडबड हो गई, कले कारजंट मीटिंग है कारवार में, अब क्या करें, ट्राफिक के वज़े से लेट हो गया और फ्लाइट मिस हो गई, भाग दोड़के ट्रेन पकड़ी और यह भी लेट, हेलो, हेलो, मारती स्वामी है ना, मैं नट राज बोल रहा हूं, लगता है कि गाड़ी बहुत देर तक रुखने वाली है, यहां बैटने से बेटर बाहर चलते हैं, चलो, चलो, प्लीज कम, भाई, दो निम्बु पानी, हाँ, दो जोज, आप कहा जाने वाले हो, कारवार कटी-कटी है, अबकला कट्री निकलेगा तो, कारवार जाने निकलेगा त जाने का चांस नहीं है, मंगला वरम से दूसरे रोड से जाएगे, मैंने अभी रेल्वे हेल प्लाइम से बाद की है, एक जूस, यह बाई रोड करवार जाने के लिए किसे जाना होगा, कार बस तो नहीं मिलेगा आपको यहां से, ट्रक वगरा कुछ मिल सकता है, आपको यह हाईवे पकड़ के जाओगे, तो बीस किलो मिटर पर एक मंदीर है, वहां से दुमको बस वगरा मिल जाएगा, वहां से बीस किलो मिटर है, वहां से तुम पहुच जाओगे, तो क्या सोचते हो तुम, हम यहां रुके या... शादी होगे, लव मैरेज, मेरी भी, लव इन दे टाइम आफ कॉलरा, मार्केस की किताब पड़ी है तुमने, उनकी एक कहानी है, जिसमें कहानी का हिरो युद्ध करके लोडता है, और वो अपने प्रियसी से मिलना चाहता है, पर वो उससे नहीं मिल पाता है, असाम के एक अनात आश्रम में, मल्यालम के एक स्कूल में, वहाँ के फादर दवारा पाला पोसा अनात हुए, हपते में एक दुबार रेलवे कॉंट्रेक्टर अपनी बेटी के साथ आश्रम में आता था, तो उसकी हमर दस साल रही होगी, थोड़ी बिल आश्रम की परवान करते हुए उसे देखते ही मैं उसके प्यार में पढ़ गया है मैंने उससे अपने प्यार का इजहार हर तरीके से करने की कोशिश की पर उसने मुड़कर भी नहीं देखा दस्वी की एक्जाम खत्म हो गई थी आसाम से अपने सारे कामों को खत्म करके वो रेलवे कॉंटेक्टर अपने काव चला गया पहाडों के उपर से धड़क धड़क करते जाने वाली ट्रेन देखकर मेरे आँखों में आसुआ गया अलग-अलग शहरों मेरे सिंदगी बीटती गई और मैं कार्टून बनाने लगे अज़र क्रियेट्यव डिरेक्टर में काम करा था युओएई में तब मेरे उमर 40 साल थी तभी मुझे एसास हुआ कि मेरे सपनों के राजकुमारी यहीं आसपास है अन्ना हाँ वो मेरा पती है कि अन्ना कुछ अन्ना पीचे वेटी थी जॉज गाड़ी चला रहा था मैंने उसे कई बार देखा मगर बात करने की हिम्मत नहीं हुए मैंने सोचा भगवान ने ऐसी गल्दी क्यों की किसी और की अमानत किसी और को सोग है तभी मेरी मुलखा जोसफ से हुई जो हन्ना के पिता जी थे मैंने उनको अपना परिचे दिया और उनका अच्छा दोस्त बन गया जब भी मुझे समय मिलता तो मैं उनके साथ वक्त बिताना था क्योंकि मुझे हरना से भी तो मिलना था जैसे सोचा वैसे ही हो रहा था तेटी सुभाँ चली जाना नहीं पापा जाना है अरे जॉर्ज वेट कर रहा है जॉर्ज अलदी जाओ कभी सोचा नहीं था कि ऐसा भी होगा जैसे कि किसी ने मेरी आखे बंद कर दी हो उसी दिन से तीन मेने के बाद एक कार एक्सिडेंट में जॉर्ज मर गया नसीब अच्छा था कि हन्ना बच गई क्योंकि उसे पीछे बैठने के आदत जो थी क्योंकि भूल imply कि या कईतिता हुआल mitad कि उसका जा जबगा कर दोड़े मेरी खाफे एक का्सिज़ को इह घुतन morning मैं तुमसे प्यार करता हूँ मुझे सारी बाते सपने जैसे लग रही थी अब तक मैं सोच रहा था कि वो मुझे मिलेगी या नहीं और आज वो मेरे साथ में थी अक्तिव अन अबजेक्ट लुजेक्ट पॉश औन पूल अन अट्टिंग अबजेक्ट लिए पाल मिश्यस हुन के ऑफिस में जल्दी औक, I'll be right back. इसे अनिमेशन में जो चारेक्टर हमने चुने है वो स्कूल से रिलेटेड है, कुछ बच्छों से रिलेटेड है, कुछ टीचर से रिलेटेड है, मतलब हमारी सारी स्टूरी जो है, वो टीचर और स्टूडेंट को लेकर है, इच्छात। है नहीं इसमें हन्ना भी है अरे सर्थ नो आइकान कम ओन हालो जोर्ज को गुजरे एक साल हो गए है कल उसकी पुन्यति थी है प्लीज कम हाँ ठीक है है टॉक्तो माइफ फादर रियली उस दिन के तीन महीने बाद हमारी शादी हो गई उसके माता पिता ने में फॉर्म आइलेंड में एक रिसोर्ट बुक किया वो दिन मेरे लिए बहुत खुशी का दिन था दिन में वो वो एक का पीक है। पैलोग ये लोगा पिलोगा लौरी यही तक किये उत्रो उत्रो आइवे जाने के लिए गाड़ी मिलेगी अभी नहीं मिलेगा सुबा देखना पड़ेगा कि मेरे लिए मत बनाना अरे कुछ तो लेलो नहीं अभी मेरा मूड नहीं अनन तुम्हारी कोई समस्या है क्या बताओ न अगर ऐसा कुछ है तो दिल खोल कर अपनी बात बतादो हर समस्या का समाधन है मेरे पास मुझे लगता है कि हमारी कहानी एक जैसे ही हो सकती है सच्चे प्यार को अगर पाना है तो ओशो ने सही कहा है ऊशो रजनिष जानते हो न ओशो वरतमार के बारे में सोचो कि अरे नहीं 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 तुम ब्रॉडकास मेंस्टर से मिलोगे तो काम हो जाएगा मैंने सब कुछ बता दिया है मीटिंग की डीटेल मुझे मेल करो ठीक है अगले महीने दस्तारिक के पहले क्यों टेल का फूरा डीटेल सब्मिट करना है चाहे हां लाओ दो यहां बैठो अराम से तुम इतना परेशान क्यों दिख रही हो जो हम करने जा रहे हैं वो बिलकुल ठीक नहीं लग रहा है बहुत तर लग रहा है अरे पगली जरा सोचो तो UAE में पहला मल्यालम चैनल यह बहुत बड़े साहस की बात है अच्छी तरह सोच समझ कर ही मैंने यह फैसला लिया है यह वहां UAE में पिछले दस सालों से मीडिया में काम कर रहा है और यह खुद मेरा साथ देने के लिए तयार है एक बड़ सोचो तो शुरू करेंगे तो साथ देने के लिए चारपास इन्वेस्टेस रेडी है हम लोग उन लोगों से बात कर चुका है तुम्हें फिक्री करने के इतनी ज़रूत नहीं है इत्स मैं ड्रेम तुम्हें पता है ना आधा रास्ता तय कर चुका हूं मुझे कंफ्यूज मत करो प्लीज सब लोग आ गये ना प्ले करके दिखाओं अधाय कर लोग लोग जये तुम्हें प्ले कर दोगने के इतनी ज़रूता है UAE के परसिद बिजनेसमेन और पब्लिक सोशल वरकर शीशा बिन मुहम्मद आज टॉप 10 में हमारे साथ नमस्कार नमस्कार हाँ आज गोली है कि अरे परवास ने तो कमाल ही कर दिया ऐसा कुछ नहीं है अगर ऐसे ही चला तो चैनल से हम सब का पत्ता ही कट जाएगा अलहम दुलिल्ला अब टाइम मिला तुम्हें फोन करने का अरे हां यहां आने के बाद फोन करने का टाइम ही नहीं मिला तुम जानती हो यहां बहुत सारा काम है बिटिया सो गई क्या जरा उसे फोन दो ना वह सो गई है पर इभ उसे बुलाओ ना, उसे बात करने का मन हो रहे हैं अगर बच्ची से बात करने का मन है तो कल फोन करो छेया यह भी नई बाur से आकर योएए में बिजनस करने वाले लोगों को UAE के फाइनेंस मिनिस्टर ने उन्हें अपने अपने देश वापस लोट जाने को कहा है पुखता सबुत ना होने की वज़े से UAE में मौजुद तकरीबन दो लाख लोगों को UAE की सरकार ने उन्हें उनके वतन वापस लोट जाने का निर्देश दिया इस सिलसिले से देखा जाए तो जो लोग बेरोज़कार हुए है उन्हें मजबूरी में अपने देश वापस लोटने के लिए बेवस होना पड़ रहा है यहां के लोगों से बात करके पता चला कि लोग तकलिफ में हैं हमारे चैनल प्रवास नियूज ने इन सब से बात की तो इंडिया की एक ड्राइवर लेजनसी ने सो लोगों को ऐसे फिक वीजा दे कर यहां भेज दिया है ऐसे हमें बिलकुल पुखता ख़बर मिली है हालात कब तक ठीक होंगे इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता इस हालात को देखते हुए इंडिया से आये काफी लोग खाना और ना रहने की बेवस्ता की बज़े से आपस में लड़ जगड रहे हैं ऐसी खबरे रोज आ रहे हैं देखते हैं सरकार क्या कदम उठा रही है सर आपकी सपोर्ट से ही हमने काम शुरू किया है अब आप ही ना कहेंगे तो हम कहा जाएंगे हाँ हाँ मुझे पता है तो सर हेलो हेलो सर हेलो जॉन सर ने ना बुला यैसे ही रिजिस्टेशन हुआ मेट्रो का ओर्डर कैंसल हो गया है हेवी लॉस अभी पांच पैसा भी नहीं लगाने का बोल रहे हैं एक एक करके लोग साथ छोड़ रहे हैं मुझे तो कुछ समझ में हाँ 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 आ गई क्या अनन्द पांच पैसे भी हमारे पास नहीं है ऐसे समय में पापा को तकलीफ नहीं देना चाहती हूं लेकिन दे रही हूं यह सोचकर मुझे अपने उपर बहुत कुछसा आ रहा है यू शोड़ तो समय में बाट इस ओवर आप यह सब्सक्राइब नहीं है यह सब्सक्राइब नहीं है तो अविजिए अच्छे पाटी देनी होगी रेवती की डिलीवरी हूई है बेटी हूई है शुबे चार बजे हूई हाँ मैं फोन रेवती को देता हूं यह यहलो है हलो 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 जब रात को मैं फ्लैट में गया तो रेवती को कॉल किया और उसने उठाया नहीं है फिर अपने साले को कहा कि उसे बात करवा दो लेकिन उसने बात ही नहीं की ऐसे माहल में अभी अभी एक ख़बर मिली है कि बिजनस में लॉस खाए एक इंडियान ने खुदकुशी कर ली है पेट्रोलियम मंत्राले के अंडर में काम करने वाला रफीक मुहमद नाम के इस शक्स अगर ऐसा ही चला तो हमारा भी राम नाम सत्य हो जाएगा यू एए में कंस्ट्रक्शन की काम पर लगी हुई कुल राशी 582 मिलियन डॉलर का काम रोक दिया गया है फिर कॉल आया तो बात करो है हलो कि अग्या कर दो दिनों के भीदर की उटेल में डीव पीये करना होगा नहीं तो चैनल कर लाइसेंस रद हो जाएगा तो मोहमद अली से एक बार वापस बात आखे देखू नहीं कुछ बाइदा नहीं है बहुत लोगों का कंस्रेक्शन का काम बंद है मुहमद अली का भी दो यूरिट का काम बंद पड़ा है अब हम क्या करेंगे किसी स्टाफ का पेमेंट भी नहीं दिया विदा क्यू टेल कर ट्यू भी नहीं बारा सर पर बहुत गर्ज हो गया है कुछ तो करना पड़ेगा कोई ऐसा है कि जो में प्याज पर पैसे देदे और उनकी पॉलिसी बहुत खराब है यह सब सोचने का वक्त नहीं है कैसे भी अपना काम निकालना है पैक पैक करके तुरंट रेडियो जा क्यों क्या हुआ कल तुम्हें अरेस्ट किया जा सकता है ऐसे हमें इंफोमिशन मिली है शायद बैंक वालो ने कंपलेंड की है अभी के अभी यहां से जाना होगा तुम्हें इंडिया भेजने की में व्यवस्ता कर रहा हूं फटा फट तैयार हो जाओ दो अभी तो शुरू हुई है आनंद रमन के प्यार की स्टोरी तो क्या कहा था अपने दुख को त्या क्या वर्तमान में चियो प्यार का अनंद लो यह भगवान बीना कुछ पताय बगैर क्यासे है वो जल्सी जल्दाना पड़ा आप खाने के लिए कुछ लाओं क्या नहीं मैं जरा सोँगा झाने के लिए कुछ लाओं कुछ लाओं कुछ लाओं कुछ हेलो इस इन हमदुला मालिस मालिस मदे आईवा तुम किसी से डर रहे हो क्या प्रोब्लम है आपना चैनल यहां चलेगा ना भया चलेगा पर पैसे ज़्यादा लगेगा पहले उदर आच्छा चलने दो फिर बाद में देखनें पापा आ गया तो मामा को भूल गई इधर आ रहे हैं बहुत बूर हो रहे हैं खेलने दो हमें हेलो हाँ बोलो ना देखो मेरा मतलब है मैं दो हप्ते में बिल्कुल ठीक कर दूगा है हमें मैं तो मैं आट करता है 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 तो अब मुझा जब तक नहीं आएंगी हम सब यहीं इंतजार करेंगे चोले ले वहाँ जाके रुखते हैं मेरे पास अभी यही है अभी घर में कोई गैर आदमी नहीं आना चाहिए यह लो चैनल शुरू करने के लिए जो बैंक से लोन लिया था उसके लिए बैंक से नोटिस आई है नितीश ने मुझे फोन किया था कल से मैं चैनल जॉइन कर रहे हूँ हाँ बैटा भाई दो चाहिए दे ना हाँ हाँ सुन अभी के लिए अपना घर बदल ले अभी के लिए अपना घर बदल ले कलमबोली में मेरे दोस का एक प्लाट है तुम लोग कल ही वाद शिफ्ट हो जाओ रेवती नए चैनल में जोइन हुई है ना उसके लिए वहां से आना जाना अच्छा रहेगा और यह पैसों की तंगी के वज़े से सब तुम ही परशान नहीं हो मंद को शान्त रखो कोई ना कोई रास्ता जरूर निकलेगा तुम अभी सिफ्टिंग के बारे में सोचो इरान सरकार अपना फैसला सुनाने में देर कर रही है और अपनी बातों से चिंगारी उगल रही है आतंगवादियों के हमले से अब तक लगबक 60 लोगों की मौत हो चुकी है पुलिस के निक्रावी में रहने वाली पब्लिक की भी मौत हो चुकी है एक ही समय पर दोनों तरफ से हमें ऐसी सूचना दी गई है हलो जूटे अगर तुन्हें हमारा पैसा सिरी तरह से वापस नहीं किया ना तो तेरा हाथ पर दोड़ के अपाहिस बना देंगे तू अपने बच्चे को पीछी रोड पे देखना चाहता है क्या अब सेंभाई वह मैं आकरी वोका देत की है जैसा आपने कहा अगले हबते मिलते हैं अब मैं तुम्हें कैसे समझाओंगा आजकल हाथ बहुत तंग है ऐसे में पैसे के जुगाड कर पाना फिर कभी होगा तो जरूर करूंगा समझ रोने मेरे चलता हूं मेरी एक गल्ती के बजह से यसब हुआ इन सब की जड़ मेही हूँ उधर के बैंक से लिया गया लोन तो थोड़ा समझाथ सकते हैं चैनल में काम करके थोड़ा बहुत संभाल सकते हैं लेकिन इन लोगों का तो दस लाग के उपर ही देना पड़ रहा है वो भी दो तिन के अंदर अब तुम्हीं बताओ मैं क्या करूं अब ऐसे में मुझे एक रास्ता दिख रहा है बच्चों के लिए जो मेरे माता पिजा ने जमीन रखी वही तुम्हें बेशनी है ना यहीं तुम्हार रास्ता है ना नहीं बेशने दूंगी मेरी जिंदीकी बरबाद हो कि तब भी नहीं आपने प्यार के बारे में कहा था ना पांच साल उससे प्यार करके शादी किया है मैंने आपको पता है पता है आपको एलसी चैनल जब मैंने शुरू किया था उस वक्त मैं नल का पानी पीता था बिनरेल वाटर नहीं पीता था उस पैसे को पचा बचा के मैंने मैं उसे भे मेरी बीवी बच्चों को जो सुविधा नहीं मिलती थी वो मुझे नहीं चाहिए थी मुझे इस बात को वो कभी नहीं समझे इतनी मुसीब्तों के बावजूद मैं खुद को खड़ा करना चाहता था जो भी नुकसान हुए उसे फिर से हाजिल करना चाहता हूं समझा समझा के ठक गया फिर भी वो नहीं मानी मानी कि भी नहीं गलती मेरी ही अब तक मैं बीवी बच्चों के बारे में ही सोचता था उसके क्या गलती है और आप भी बार बार पूछ रहे देना कि क्यों फोन को बार बार उठाकर देख रहे हो नहां सिम है इसका नंबर एक मेरे पास है या फिर मेरी बीवी के पास मुझे घर छोड़े हुए दो दिन और दो रात गुजर चुकी है लेकिन अभी तक जिन्दा हूं या मर गया हूं ना कोई फोन आया ना कोई मेसेज आये अभी नहीं जानता हूं मैं उसका एक कॉल जब मेसेज आया होता तो मैं वापस चला गया होता लेकिन उसने भुलाया ही नहीं क्या कहोग इसे कि तुम्हें लग रहा होगा कि तुम्हारे बीवी को जान से मार देना चाहिए मार दू क्या पीया मैंने अटाहिट तुम्हो गया भाई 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 आप जाकर सोचो अरे रुको क्या है कल तुम मेरे साथ आओगी क्या अगर तुम मेरे साथ काम करोगे तो तुम्हें कुछ पैसे भी मिलेगे जिससे तुम अपना करजा भी चुका सकते हो समझे आपका पैसा मुझे नहीं चाहिए लेकिन आओंगा क्योंकि आप मुझे अच्छे लगते हों चलो चलता हूं क्यों करता हुआ। झाल कर लगा दो का जड़ दो दो कि अगाती है Hello sir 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 Reno Coach एक फिल्म प्रॉदुसर फिल्म इनिश्टी में अधी बड़ नाम है खाल Sir यह कादी के खाज बन थे और अशी ओन था मुझे लगता है एक्सिडेंट था है Sir मुझय और कोई यूसरा कारण ने लगता है सर, सर बोडी को पोस्समॉटम के लिए भीज दिया सर, ठीक है सर अरे भाई इतनी चल्दी तुमने एक कार कहां से अरेंज कर ली तुम मुझे इतना मामुली इंसान भी मत संजो आज तुम बहुत रिलेक्स लग रहे हो यही तुम्हे चाहता हो कि तुम कुछ रहो मैनकाइंड वॉस बॉन ओन आर्थ इट नेवर मेंन तो डाइ हेर हिंदी के हर फिल्म का हीरो यही कहता है लेकिन अब यह मैं गह रहा हूँ यह तो बहुत बड़ा है रगु भाई का घर रवी चंदरन उसका नाम है रवी चंदरन अयाशी के रगु भाई हिल्टॉप रगु भाई करना टक में फाइस्टार होटल खोल चुगा है नया प्रोजेक्ट कारवार में है समुन्दर के किनारे दस एकड में उसका फार्म होसे बेसिकली आया मेन अर्किटेक्ट्चर बट आर्किटेक्ट्चर इस माय पैशन उफर की बेटी अना मिका मेरी फेस्बुक फ्रेंड है उसी के जरिये मुझे ये प्रोजेक्ट मिला है इसके बारे में काफी चर्जा भी कर चुका हो बड़ा प्रोजेक्ट है अगर हमें मिल जाए तो परिवार बढ़ जाएगा बेटा ये लो अभी तुम ड्राइविंग करो मैं जरा आराम करूगा ठीक है ना अच्छा जोन अनामिका यह नो इस इस अवर फर्स्ट मिटिंग है वैसे हम फेस्बूप पे काफे बार मिल चुके हैं पर सामने पैली बार मर रहे हैं प्लीज कम हलो पापा जोन हलो इसकी तो रहिंग केमेस्ट्री भी तक रुकी ही ने जोन कारवार में आ चुका है तो मतलब मंगलापूरम में आ चुका है लेकिन ये तो सर्प्राइज हो गया आप जोन हो बताया ही ने एक साल से इंदजार करो एक साल से इंदजार करो है एपी बर्था तो य। अनामिका अच्छा मैं आती हो हुआ एक साल आतोंगो कर दो कर दो झाल झाल पूसमोटम रिबोट में कारवन डॉकसाइड मिला है गले में एक मार्क है शायद उसीड बेल्ड का है और उनके बलड में अलकोहल पाया गया है कर दो में एक मार्क है सर मरने से आदे घंटे पहले अपने बैंक में रखे हुए सारे पैसे मतलब 32 करोड नाइजीरियन के एक अकाउंट में मैंडम ने खुद ऑनलाइन ट्रांसफर किया है सर यही वो नंबर मने ट्रांसपर के सिलसिले में एस पी ऑफिस में एक इंक्वाईरी आई थी यह तो छोटा सा इस्वाल ट्रांसफर है इसलिए मैंने समझाल लिया बनाद ट्रांसब्स काल ट्रांसब्स यह तो अप्रांस झूलीजर दो झाने कि जूराएब सा विंसेरा राण झूलीजर, घ्रता राण पाण, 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 हेलो रगु भाई मैं खुराना खुराना तुम किदर हो मैं अब यहां कोचीन में हूँ मैंने तुम्हें दो तीन दफ़ा तुम्हारे पुरारे नमबर पर कॉल किया था कौन है खुराना इस वक तुम कहा हो तुमसे तो बात के हुए लगभग छे महीने हो गए चलो अब जाके तुम्हें मेरी याद आए रीना है क्या बाजू में रीना को फोन दो जरा हलो हलो वाट हबेंड रेनू मर गई वाट तुरगटना हुई यह करके पुलिस बोलते हैं लेकिन मरने से सिर्फ आदा घटा पहले अकाउंट से दूसरे अकाउंट में सारे पैसे ट्रांसफर कर दी है मैं क्या करूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कुछ मुझे कुछ डाउट लग रहा है यहां पे हलो थोड़ा होल करना क्या कर रहा है है जुफ अब मुझे पैच्वान के रहे हो नहीं? अब मुझे क्या करना है जो चाहिए ले लो हम लोगों को मत मारो हम लोगों को छोड़ दो प्लीज और लास्ट लोगों को मेरो हम टूल करने में घ्याँよक्रायाँ वक्यू लोगों काती अग्याँ लोगों के मैं जी्याँ अब मोगों को आग्याँ Stellenए, यरॉब मैं हम्याँ आभों के लोगों के लोगों pas प्राइब करें करवान के लिए हमें मत मारो प्लीज तुम तीनों के अकाउंट में जितना भी पैसा है मैं जो अकाउंट नमबर दे रहा उसमें ट्रांसफर कर दिए आपाइसे ट्रांसफर कर दिए Do it Papa! Do it! येलो, चलो, लिखो, लिखो, मैं जो घह रहा हूँ, पैसो की कमी के कारण, मैं मजबूर हो गया, आत्महत्या करने के लिए, पैसो से भी केमती है जिन्दगी, है ना रोगो भाई? येलो, है येलो, बैग लेकर जल्दी से उपर आओ, क्या बात है, है येलो, क्या हुआ, क्या हो अजेए? क्या हो अजेए? यह इप यँ उफ आपनाओ। झाल झाल जितनी खुबसूरत तुम हो तनी खुबसूरत तुम्हारी सोच है इस घर को देखते है लगता है इंडस्टिय में तुम्हारे जैसा कोई नहीं होगा मैंने बोला था ना जान के बारे में हम दोरों ने एक पार्टनर्शिप का एग्रिमेंट साइन किया है यूँ वांट तॉ सिंगापूर में है अगले हफते आज आएंगे उसके बाद दो तीन महीने यू-एस में रहेंगे क्या हुआ मुझे तो यकिन नहीं होता कि इतनी खुबसूरत बेवी होने के बाद इंसान दूर कैसे रह पाता है जो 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 जाएंगे क्या हम ग्राउंड प्लाजा जाएंगे क्या किस लिए इफ यू डों माइंड अगर मैं आपके लिए खाना बनाओ तो प्रियाली बहुत अच्छा और बहुत स्वादिष्ट खाना तुम्हारे लिए बना सोता है अजया आपके लिए आपके लिए यू जली कहां खो गया है अब स्वाइब इट सिक्साओ क्लॉक जाना है ना हमें ठीक है साथ बचे मीटिंग है बोला था ना मैंने वो कैंसल कर दिया हुर कर अचा कर अच्छा क्यों फग्युिदा व्युष थिए क्यों मैं प्लोट मैंन ना fol heavy nons førста tester researchers PDF ertas झाल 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 सिनो, वो नो ताँना पास्वार पास्वार्ड मैथ्यू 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 1-2-Z पैसा और जिंदगी इन में से जरूरी क्या है क्या बताएंगे प्लीज छोड़ दो मुझे टेल मे समय बर्बाद मत करो मेरे सवालों का जवाब दो मुझे जवाब दो मुझे हम बाहर घूमने जा रहे हैं कम आन हमें ड्राइब पर जाना है कि इतना पसीना क्यों चूट रहा है तुम्हें डर लग रहा है हम्हुल Alle आलो पुलिस सेशन आलो पुलिस सेशन सुनो, एक कॉफी, तुम्हे क्रिम्नलो, मड़र हो, जो भी हो, लेकिन तुमने मुझे इस चक्कर में क्यों फसा दिया? आपको लेकिन, एक दाप जो हो, लुसे आपड़ के दुम्हें, प्रॉब भी हो, आपको अपको बीजिआ हो, एक राभको छो, घुझे बुझे हो, इस राभको अपको अध्य में चो, प्रॉब आपको सो पूर्ब भी हो, खाफिए। अगो बसाया, प्टोर बसाया बस्टोर वाल दोको हम घट भडहे हैं को लडार हम गड़ हम गड़ हर दो कि गूटाए जो अजट है जो टो टो शोर और चॉटाए टो अजब अजऒ है घ्टाए है हुटाए जुटाए जो जो चैना जटाए हुटाए जजब टो लो एगे एगा तुम्हें कारवार में मैं लेकर नहीं आया नहीं आया मैं भगवान ने तुम्हें भगवान ने लाया है यहां पूछो उसे क्यों लाया शोपनेंगल थांगलोडे वर्मंगल नंगलोडे शाले माल्पी एक मिनिट ना है हलो तुम किधर हो कितने दिन हो गए फोन तक ने किया तुमने तुमने जो नंबर लिखके दिया था वो भी कहीं खो गया मुझसे किधर हो कैसे हो मैं पेचैन हो रही हूँ कुछ मत कहो जल्दी आजाओ अपने पूरी जाइदात बेज कर सारे करजे चुखा देंगे तुम यह सब सोचकर परेशान मत हो तुम्हारे माबाप नहीं है तो उनके जगह पर हम लोग है ना तुम्हें कुछ तक्लीव हूई थी तो पहले पटाना चाहिए था ना वो बैचवाले का नाम क्या बुला था बेटी? हाँ, साइमन मैं उसे इधर ही बुला लेता हूँ हम में उधार लिया है तो चुकाना तो पड़े गई अब अगर अपनी जबान से पलड जाएंगे तो बड़ी बद्नामी होगी हाँ, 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 हाँ हाँ, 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 कारवार में था काफी लंबी जर्नी थी हम यहां रहला प्रफर सम्कीन कि शायद अब तुम्हें पता चली गया होगा कि कारवार और यहां पे तुम्हें कौन लिख्या है देखो जॉन तुम लोगों के बीच कुछ सीरियस इशूज हो सकते हैं लेकिन तुम जो कर रहे हैं उसे काम सुधरेगा नहीं बिगड़ जाएगा किसी बात के लिए किसी को मार डाला यह कौन सा तरीका है ओके जॉन तुम खुद को और मुझे देखो उस ट्रेन यातरा के पहले हम दोनों अजने भी थें फिर हम दोनों यहां क्यों अखिर मैं यहां क्यों हूँ बहुत इंतिजार करना पड़ा जब मैं यहां आया जॉन भी यहां आ गया था सुबाश सेर तीन चाहिए लेना सॉरी मुझे नहीं चाहिए चलो वहां बैठते हम अवा अच्छी आएगी इस घर को खड़ी थे कितने महने वे दो साल प्यूंटीफुल हाउस इंटिरियर वर्क बहुत अच्छा है सब रेनु की पसंद है ब्लैंक्स कॉटन्स फीनिक्स लैंड्सकेपिंग एवरिटिंग सच कहूं तो मेरी वाइब भी ऐसी थी घर ही उसका सपना था लेकिन वह यहाँ पर नहीं आसाम में प्रह्मापुतिरा के बगल में वहां मैंने दो एकड़ जमीन खरी दिये रेटार्मेंट के बाद सोच रहा हूं वही रहूंगा सुबाश तुम घर जाओं सर कुछ जरूरत हो तो पताईए मेरे बीवी पांच मैने की प्रेगनेट थी जब मुझे मलेशिया जाना पड़ा लेक आउप पार्क प्रड़क्शन में मैं क्रियेटिव इट का काम कर रहा था डेट साल से पहले छुटी नहीं मिलती थी दिन में चार पांच बार स्काइप बे बाद करके दिल को मन को तसल्ली देता था कभी-कभी तो ऐसा लगता था कि फ्लाइट पकड़के उसके पास चला जाओ मगर वो कहती थी जो काम नहीं करना हो वो मत किया करो अगर वहां से काम छोड़कर भाग कर आये तो आपको उने कितना नुक्सान भरकर देना होगा पता है क्या तुम्हें? पहले वहां का काम पूरा करो फिर बाद में आराम से वापस आजाओ यहां पर मा है, पापा है, डॉक्टरों की फॉर्ज है फिर किसलिये डर रहे हो? What happened? I just want to tell you something. I have shocking news for you. I am so excited. देखो, मजग मत करो, बताओ मुझे क्या हुआ? मेरे पेट में चार बच्चे हैं. क्या? मेरे पेट में तुम्हारे चार बच्चे हैं. अन्हा? शायद तुमको पता नहीं मगर मैं तुम्हारा कर्जदार बन गया हूँ. 46-year का celebration. तुम्हें बता नहीं तुम्हें मुझे मुझे बहुत बड़ी खुशी दी है. यही वोका है. सेलिब्रेशन करने का मैं बाप बनने वाला हूँ. आखिर वो दिन आहीं गया. मैनी कॉंग्रेट्स, Mr. John David. यू आर वन अफ लग्यस्ट फादर इन दे वर्ल्ट. तैंक यू बाइ. माइ गॉड! मैं हर पल हर समय अपनी दुनिया सपनों में जी रहा था. घर में, आफिस में, कार में. हर समय में अपने बच्चों को देखता था. और जब भी मौका मिलता था, मैं स्काई पे उनसे बात करता ह। यह चारो बच्चे मुझे तंग कर रहे हैं. बिल्कुल तुम्हारे जैसे ही. चारो एक ही साथ सोएंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं. किसी एक को सुला दो, तो चारो सो जाते हैं. मा नहीं है क्यों? मा किचन में बच्चों का दूत रेडी कर रही है. तुम इधर आजाओ, चारो तुम यह देखकर मैं जरा चैन की नीन सोऊंगे. समझे ना? हाँ, ओके. मेरी बीवी चाहती थी कि हमारे बच्चों का बद्दे हम हमारे घर में मनाए. मैं भी वही सोचता था. इसके लिए मैंने वीजा के लिए अपलाई भी किया था. मुझे लगा कि अब हम बहुत जल्द मिलने वाले हैं. देखो, यहाँ पर जाधा से जाधा इंडियन है. ना पासपोर्ट, ना वीजा, कुछ भी नहीं है. इनके बीच में ही पिता जी अंकल से मिले थे. दोनों साथ में आसाम में कभी काम किया करते थे. आंटी और उनकी बेटी भी साथ में हैं. सुनकर मुझे बहुत तकलीफ हुई. हे सुनो, रगु, अंकल और उनका फ्रेंड हमारे यहाँ आये हैं. पापा ने उनको स्पांसर करने का फैसला किया है. उन्हें वापस उनके गाउं भीजने के लिए. मैं जरा बच्चों को कुछ खिला के वापस आती हूँ. जैसे ही उन्हें उनकी टिकट मिली, उनके चेहरे को देखते ही पता चड़ रहा था कि वो कितने खुश है. मेरी तो आखों में आसु आ गए. उनकी दुआ हमारे बच्चों को लगे, अच्छा हुआ ना? वही थी, उसकी आखरी कौन. उसके बाद दो दिन हमारी कोई बात नहीं हुई. और तीसरे दिन खबर आए कि जोसब और उसके परिवार ने खुदकुशी करी. मैंने मेरे बच्चों को इतने करीब से पहली बार देख रहा था. हन्ना के पिताजी तकलीब में हो और वो आत्मत्य करें. इस बात में मुझे विश्वास नहीं हो रहा था. मुझे पता चला कि उनके अकाउंट का पैसा कहीं ट्रांसफर हो गया है. उनके मरने से आधा घंटा पहले. उनका सिंगापूर कंपनी के साथ कोई केस चल रहा था. इन सब बातों को सोचके मुझे लगा कि यह आत्मत्य नहीं है. पर पुलीस के तैकिकात में उन्होंने कुछ मेल चेक की. और उन्होंने ये डिसिजन दिया कि एक आत्मत्य रहे. और केस क्लोज कर दिया. अगर मुझे नहीं लगता यह सच है. इन सब बातों का मुझे कोई जवाब नहीं मिला. और सोचते सोचते एक साल निकल गया. जनाब कोई तकलीव? वालेकुमसलाम, I'm sleeping. कोई दिक्कत तो नहीं है. Sorry. ठीक है. UAE Highway Development के कॉर्टरस में रहने वाले जॉर्ज जोसफ, इंडिया के है, खुद की गाड़ी में दमखुटने की वज़े से माले गए. जोसफ खुद की गाड़ी में की मरे पड़े है. जोसफ की बीवी मारिया चॉर्ज और उनकी बीटी हना विसात मनी. उनकी बीटी हना के छे मेने की चार बच्चे गाड़ी के अंदर मरे पड़े थे. दिखा जाएं तो एरपोर्ट जाने की जल्दी में सारे लोग अंदर फज गए. ये कार के लॉक सिस्टम की वज़े से सारे लोगों की मृत्य हुई है. पुलिस का यही कहना है. जोसब जोज और उसके परिवार ने आत्महत्या की है. ये एक दुरघटना है. पुलिस ने ऐसी रिपोर्ट जारी की है. ये प्रवासी चेनल इस मौत की हर छोटी हे छोटी बात को जन्ता के सामने रखता रहेगा. आपको ही मच चाहिएगा. जोसब जोज और उसके परिवार की आत्महत्या का फूरा सच आपके सामने आएगा. पुर्वासी चेनल इस मौत की स्पेशल इंवेस्टिगेशन करने जा रही है. ये एक एक्सिडेंट है या कोई साचिश? मुझे लगता है इन सब के पीछे कोई राज जरूर होगा. प्रवासी न्यू चैनल ने तीन दिन के अंदर ही इस मौत की जानकरी जंता के सामने रखी थी. मगर अगले ही दिन ये मौत नहीं आत्महत्या है. बिजनेस में भारी लॉस होने की वज़े से जोसफ जोज ने परिवार के साथ आत्महत्या कर ली. ऐसा उसके जानक पहचान वालों का कहना है. यही इशारा हमारी इन्वेस्टिकेशन टीम का भी है. रिशासन की वज़े से जोसफ जोज को काफी नुकसान उठाना पड़ा था. इसलिए वो मजबूर था इस तरह का कदम उठाने के लिए. सिंगापूर में एक कमपनी के साथ उसकी एक बहुत बड़ी डील का सिलसिला चल रहा था. और शायद यही वज़ा है उसकी आत्महत्या का. ऐसा लोगों का मानना है. मरने से एक घंटे पहले उसने अपने एकाउंट के सारे पैसे सिंगापूर की दो कमपनियों में ट्रांसफर किया है. सुत्रों से पता चला है कि वो आजकल काफी दबाव में थे. और शायद इसी वज़ा से उन्होंने एक कदम उठाया. और तब तकलीफ से परिशानी जद कवाने के बाद सुसाइड करने जैसा हर वक्त मेरे वर गुजर रहा था. करिये झाला है. करिये झाला है. उस दिन शाम को सारा सामान पैक करके हम हम सब जोसफ सर के घर पे चलिए आए प्लीज काम प्लीज तेंक यू यह अंकल करोम पच्पन डिग्री में जलते हुए आग से जोसफ सर के ठंडे बंगले में घूमते वक्त हमारा खोयावा घर हमें याद आ गया हम यहीं रहने लगे तुमने क्या सोचा घर जाने के बारे में मरने के लिए उतना दूर जाने की ज़रत नहीं है इंडिया जाकर कैसे जीएंगे पैसे देने वाले रात दिन फोन कर रहे हैं सबके पैसे देने हैं अब मैं उन लोगों को क्या जवाब दू फिर मैं उन लोगों के साथ किसी भी तरह इंडिया जाने की सोच रहे थे टीकट हाथ में आने तक अभी सोच सोच के दिमाग खराब हो रहा है दो तिन प्रॉपर्टी खरीद रखा था वो भी बेच दिये महल जैसा एक घर है वो भी अपनी बेहन के नाम लिखकर रखा है अभी जाकर उस शट के नीचे सोना पड़ेगा मैं उधर नहीं रहोंगी तो फिर कहा जाओ कि चुब चाफ खड़ी रहो यहीं पर है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है पांच पीडियों तक खाने की जाहता है जोसफ सर के पास है हमारी खुई हुई जिंदेगी वापस पाने के लिए यह हमारे हाथ में आजाए तो क्या तकलीफ है कि चोरी करोंगे कि जंगल की कसम भूक लगने पर शिकार करके खाले में कोई बुराई नहीं है इस हालात में इधर भी और गौव भी जाकर हिम्मत और ताकत दोनों की जुरूत पड़ी है अब जिंदा रहने के लिए दोनों में से एक फैसला होना चीए कि लिए कि ताकति ही प्रणीप लिए कर दो कर दो कर दो कर दो कि अवाज करके किसी को जगाओ बच्चे की गर्दन पर रखा चाकुत थोड़ा दबाया तो बस मर जाएगा नहीं मेरे बच्चे को कुछ मत करना तुम लोगों को क्या चाहिए तुम्हारे और तुम्हारी फैमली का बैंक अकाउंट में रखा हुआ फुल अमाउंट मैं जिस अकाउंट मैं बोलूँगा उस अकाउंट पे आनलाइन ट्रांसफर करता हुआ एक मिनिट भी लेट हुआ तो बच्चा जिन्दा नहीं रहेगा यहां यहां आनलाइन ट्रांस votre थार शीर शी Caf Joan अब टाइम तीन बज रहा है, पांच बज़े की फ्लाइट है, साड़े तीन से निकलना है, इदर जो भी चल रहा था, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, बज़े हमारे साथ ही होगा है मेरा राज्जा बिटा, चुप हो जाओ, मत रो, मम्मी गाड़ी में दूद का बोतल रखा की नहीं, हाँ लाग कर सब रख दिया है, रुको चलते हैं, बिटा चलते हैं, बच्चे को दे दो बाबू बाबू सब ठीक है ठीकट वगद लिया ना एक बाए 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 उङ्षेश्ड़ अझेश्छ jusquरे बाए Matainen का पाthey वास य्षेश्जר! य्षेश्ण DR. टी दिएष्ण इन व्भी इन ओ स वीजल बाए protest यान फ्रेश्ड़ बाए वारी वार्स वारी वार्स वार्स झाल कि सोच समझ कर हम लोगों ने एक अदम उठाया था वो सश्टे वक्त अब दर्द होता है पर उस वक्त कुछ कलत नहीं लगा इतने सालों का मेरा एक्सपिरियंस एक मिरट में बर्बाद हो गया कुछ गलत नहीं किया उन साथ लोगों का जीवन हम नहीं लिया पर उससे पहले एक एक चीडिया तक नहीं मारी उन बच्चों का चेहरा मेरे सामने आता है तब मैं सीना ठोक के यही कहता हूँ कि जंगल की कसम भूक लगने पर शिकार करके खाना कोई गलत नहीं यह सब जो भी किया वो अपने आपको बचाने के लिए किया अगर नहीं करता तो वो लोग मुझे और मेरे परिवार को मार देते इसलिए बच्चने के लिए कोई पाप नहीं किया कोई पाप नहीं किया कोई पाप नहीं किया करता है करता है कर दो कर दो बैंक में कुछ नहीं है बस ये कार और घर है जिसे सुभाज के नाम कर दिया है ओके मैं रिडी कैसे हो गिया मेरी मौत कर देघ कर दो ओड़ नो जो नो चाहाओ वही खड़े रहो और मेरी पात सुनो ट्रेन में ही मैंने तुमको देख के पैचान लिया था कि तुमकुछ छुपा रहे हो कोई राज है तुम्हारे दिल में सब कुछ पता होने के बावजूद भी तुमने उस न्यूस को क्लोस कर दिया की तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं था तुम लोगों ने जो भी ना किया है उसकी सजा तो तुम्हें मिलने ही चाहिए तुम्हें नहीं लगता के मैं सच बोल रहा हूं इसको मत पारो मैं तुम्हारे पेर पकड़ता हूं पेड नियूज, इस पेड मर्डर, मर्डर से भी बड़ा पाप तू ने किया है, तेरे आखों के सामने, तू इससे मरता हुआ देखीगा, तडपे का ये, यही तुम्हारी सजा है, और तुम्हें भुगत्मी पड़ेगी, तुम्हें मीड़ेघन सक्षदिध operationally अपाप अंहें अचम्हें अपाप हएया है, तुम्हें आखेश। इस दो अबढ़ा है, तुम्हें है सक्वेश हैं, जैक में हमचें दोटल्ग Semश यहां लिए घबग्टनरा वार्म्हार्योईर्य यहां, वे अषया है? भी वर भी को वर भी वर जो शो खताव पारिक जार जाना, जाना, जाना जाएगा। कर दो करें दो कर दो लेला हुआ है झाल झाल प्युया ख़े भुच्दा रिखल भुच्पर आपके लुच्पर भुच्पर you are finished Mr. John David you are finished the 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 खुराना मेथ्यू लाइफ कैमरे के सामने अपना गुनाह कबूल करते हुए मारे गए सारे लोग फेस्बुक के जरीए इस वीडियो को देखकर खबरा गए डेविड और आनंद रमन को पुलिस ने एरेस्ट कर लिया एक साल के मुकदमे के बाद जोन देविट को पांच साल की सजा सुनाई गए आनंद रमन को मीडिया ने आनंद रमन को मीडिया के विचारों के सामना करना पड़ा यह किदाब लिखकर पहले मैंने अपनी बीवी और बच्चों को सुनाया और लाश्ट पर सुनाने के बाद मैंने उन लोगों से पूछा कि इस कहानी का विलेन कौन है उन लोगों ने कहा पता नहीं पर मुझे पता है इस कहानी का विलेन आनंद है मुझे पता नहीं है मैंने सही किया या गलत किया आनन्द रामन, पत्रिका परवर्तक पहले कहीं भी एक जनरलिस्ट क्लास में पढ़ते वक्त अपने टीचर्स की बाते मुझे याद है किसे चाही के लिए लड़ो और मैं लड़ता रहोंगा आनन्द रामन इदर से चड़ेगा ऐसा बताया था ना? इदर से चाहे कुछ लोग समोसा खाके पेपर फ्लेट बाहर फेग रहे हैं यह गलत है ना सर अगर हम ही प्लेट बाहर फेगेंगे तो कैसा होगा सर इस पे कुछ ट्रेन की वे जिम्मेदारी है ना ट्रेन में डस्पी ना माई गॉड़ अरे यह समोचा पकड़ों सीधा पैंटरी से लेके आया हो अरे वो तुम्हारा भुका है वाह गॉड़ इस किताब को लिखने के लिए ओड मिला था वो इसे मिला है यह मेरे काव का है बहुत अच्छा है इनका नाम है आनंद और आनंद की वाइफ टे होती है अब हम लोग क्या करेंगे रेन से कूद कर मर जाते ऐसे क्यों बात कर ले हो अगर मैं गलत नहीं तो कोटोल में के नगराच से अब मैं सेट नहीं हूँ विकारी हो गया हूँ चीज इतना पास तक आया था पर हात में नहीं लगा रत्नगिरी वाडपटना कुंडल पेटल लुदियाना जालंदर नजाने कितनी जगा घुमा सर पर शनी था स्वामी की गुपा से वो अब कम हो गया है अब हमें गुवार्टी जाना है स्वामी वहीं मिलेंगे आमें वो हमारी तकलिप दूर करेंगे वो तकलिप दूर करेंगे क्या हुआ क्योंकि मैं भी उद्री जा रहा हूं इंसान हमेशा भविश्य में जीता है या तो भूतकाल में इसी वज़े से वो बहुत तकलिप में रहता है